क्या तुम आ नहीं रहे?
मम्मा ने कहा है अजनबियों की गाड़ी में मत सवार होना।
ये स्कूल की बस है।
अगर तुम मेरा बेटा हो, भागो।
तो आखिर क्या थी कंट्रोवर्सी ओरिजिनल फिल्म को लेकर? क्या इस फिल्म का आएगा एक सीक्वल भी? क्यों कह दिया अलविदा इस फिल्म को विजय सेतुपति ने? हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Bollygrad स्टूडियोज में और मैं हूं आपके साथ Anushka Tyagi. Indian film industry के परफेक्शनिस्ट आमिर खान आ रहे हैं फिर से सिल्वर स्क्रीन पर लिए अपनी फिल्म laal singh chaddha. दोस्तों इस फिल्म के लिए दर्शकों ने किए हैं 3 से 4 साल इंतजार और दोस्तों अब ये फिल्म होने वाली है जल्द ही रिलीज। रिसेंटली दोस्तों laal singh chaddha की शूटिंग पिक्चर्स वायरल होते हुए नजर आए हैं, जो कि दोस्तों ये दर्शाता है कि इस फिल्म की शूटिंग चल रही है एक रैपिड पेस पर। laal singh chaddha है ऑफिशियल रीमेक है दोस्तों, बता दूं टॉम हैंक्स की फिल्म फॉरेस्ट गंप का। इस फिल्म के रीमेक बनाने की कॉपीराइट्स मिलने में करीब 7 से 8 साल लगे laal singh chaddha की टीम को। दोस्तों अगर बात करें फॉरेस्ट गंप की तो ये मूवी खुद ही एक नॉवल फॉरेस्ट गंप से अडेप्टेड है। ये नॉवल 1986 में विंस्टन ग्रूम द्वारा लिखी गई थी। दोस्तों बता दूं कि फॉरेस्ट गंप में ऐसे कई सीन्स हैं जो विंस्टन ग्रूम के लिखे गए नॉवल में नहीं थे। फॉरेस्ट गंप नॉवल में इस नॉवल के पहले किश्त पर फोकस किया गया है और दोस्तों इसी वजह से मूवी में ऐसे कई सीक्वेंसेज हैं जो असल नॉवल में नहीं थे। फॉरेस्ट गंप के डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं पैरामाउंट पिक्चर्स और दोस्तों इन डिस्ट्रीब्यूटर्स के साथ हुई विंस्टन ग्रूम की एक कॉन्ट्रोवर्सी। दोस्तों बता दूं कि विंस्टन ग्रूम का ये दावा है कि फॉरेस्ट गंप के मूवी मेकर्स ने उनको अपने स्क्रिप्ट चार्जेस के अलावा जो एडिशनल 3% का प्रॉफिट शेयर करने का वादा किया था वो उनको नहीं मिला है। लेकिन दोस्तों पैरामाउंट के साथ उनका ये बाद में मसला सॉल्व हो गया था। अब दोस्तों पैरामाउंट फॉरेस्ट गंप का एक सीक्वल भी बनाने वाला है नॉवल के second part Gump and Co को लेकर, लेकिन दोस्तों ये मूवी कभी बनी ही नहीं। अब शायद ये हो सकता है कि आमिर खान laal singh chaddha एक सीक्वल बनाए और वो भी इसी स्टोरी पर। हालांकि दोस्तों फॉरेस्ट गंप की तरह इसके राइट्स को अभी हासिल करने में वक्त लग सकता है, लेकिन ये नामुमकिन नहीं है। अब दोस्तों बात करूँ फॉरेस्ट गंप की तो फॉरेस्ट गंप में पॉलिटिकल सिंबल्स भी बहुत हैं, तो laal singh chaddha में भी हिंदुस्तान के हिसाब से वो पॉलिटिकल सिंबल्स दिखाए जाएंगे। तो दोस्तों बता दूं कि laal singh chaddha को प्रोड्यूस किया है आमिर खान की एक्स वाइफ किरण राव ने। हाल ही में उनके रिश्ते का हुआ अंत। दोस्तों 15 साल के बाद आमिर इससे पहले 15 साल रीना दत्ता के साथ शादी के बंधन में बने थे, लेकिन सेपरेशन होने के 2 साल बाद उन्होंने किरण से शादी कर ली। दोस्तों बता दूं कि आमिर खान और रीना दत्ता को 2 बच्चे हैं जिनका नाम है जुनैद खान और इरा खान। और दोस्तों बता दूं कि किरण राव के साथ उनका एक बेटा है जिसका नाम है आजाद राव खान। तो दोस्तों बता दूं कि आमिर और किरण ने एक जॉइंट स्टेटमेंट में कहा है कि भले ही उन लोगों का अब हस्बैंड वाइफ वाला रिश्ता नहीं है, लेकिन उसे उन दोनों के जॉइंट प्रोजेक्ट्स में कोई हला नहीं सकता। तो दोस्तों बता दूं कि रिसेंटली आमिर और किरण को डाइवोर्स के बाद नागा चैतन्य के साथ एक सेल्फी में देखा गया। नागा चैतन्य ने किया है इस फिल्म में विजय सेतुपति को रिप्लेस, दोस्तों जो इस फिल्म में नहीं रह पाए थे डेट्स इशू की वजह से। अब दोस्तों laal singh chaddha को लेकर लोग काफी उतावले हैं, तो क्या ये फिल्म अपने ओरिजिनल फिल्म की तरह ही सक्सेसफुल होगी या ठग्स ऑफ हिंदुस्तान की तरह डूब जाएगी? तो दोस्तों इसके लिए तो इंतजार करना होगा हमें क्रिसमस तक का, क्योंकि ये फिल्म तब ही रिलीज होने वाली है। तो क्या आप हैं इस फिल्म के लिए एक्साइटेड? हमें कमेंट्स में जरूर बताइएगा और अगर वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलेगा।
मेरे पैर नहीं उठ रहे सर, मदद कर दो, मेरे अपने पैरों पे खड़ा होना चाहता हूँ।
Fail again and then try again. And fail again and then try again.
देखिए ये सातवां राउंड समाप्त कर दिया है।
25 किलोमीटर की ये दौड़ एक प्रोफेशनल एथलीट की तरह पूरी कर ली।
इसी के लिए पैदा हुआ था मैं।